कि सब्सक्राइब जी सब्सक्राइब एलेक्ट्रिक और प्रेस्ट बेल आइकोन फॉर लेटेस्ट अप्देट हेलो दोस्तों आज मैं फाइब लूप थ्री रिले कनेक्शन का डियाग्राम बतला रहा हूं चुकि यह 92-280 वोल्ट के लिए इस्टेबलाइजर का जो ट्रंसफर्मर आता है उसके कनेक्शन के लिए है इसमें दो तरह का आता है एक तो चार लूप का आता है जिसका वीडियो मैंने अल्लेडी डाल रखा है और एक आता है पांच लूप का तो इसका भी तीन रिले के साथ कनेक्शन को भी हम यहां कर रहा है इसमें ट्रंसफर्मर का पले सिकर कर दे यह ट्रंसफर्मर का प्राइमरी वाल है यह कोर का हो गया सिंबल और यह इसकेंडरी वाल है जिसमें पांच लूप आएगा यह ये जो हो गया आपका फर्स्ट लूप हो गया ये सेकेंड हो गया ये थर्ड हो गया ये फोर्थ हो गया और ये फिफ्ट लूप हो गया इसमें हमें तिन रिले इंडिकेट मैं यहां कर रहा हूं यह एनसी हो गया यह एनो पॉइंट हो गया और बीच का यह कॉमन या पी आप कुछ भी इसे माल लें यह रिले वन हो गया इसी तरह फिर हम दूसरे रिले का इंडिकेशन यहां डाल रहा है यह हमारा दूसरा रिले हो गया इसका यह कॉमन हो गया पी यह एनसी हो गया और यह एनो हो गया यह हमारा सेकंड रिले हो गया रिले टू इसी तरह फिर यह तीसरा रिले मैं बना रहा हूं यह हो गया पी कॉमन और यह हो गया एनो और यह हो गया एनसी यह हमारा relay third हो गया इसमें जो first loop है वो first relay के NC पर आएगा ठीक है second second relay के NC पर आएगा third जो है यह third relay के NO पर जाएगा fourth जो है यह सेकंड रिले के एन ओ पर आएगा यहां आ जाएगा एक यहां हो गया और यह जो फिप्थ है यह थर्ड रिले के एन सी पर चला जाएगा यह आपका टूटल ट्रांसफरमर से जो लूप आया यह रिले के सभी पॉइंट पर कनेक्शन हो गया अब आप देखेंगे यह एनो खाली है और सेकंड रिले का पी खाली है तो यह दोनों आपस में सौट हो जाएगा इससे आपस में आपको सौट कर देना है यानि फर्स्ट रिले का एनो सेकंड रिले का कॉमन पी अब यह जो है एक नमबर रिले यहां हम इनपूट सप्लाई देंगे और यह जो फी है थर्ड रिले का यहां से हम आउटपूट लेंगे इस तरह से आप पांच लूप और थरी रिले के साथ कनेक्शन कर सकते हैं और दोस्तों कैसा लगा वीडियो जो लाइक से और कॉमेंट करेंगे दन्यवाद